सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी यानी सुभासपा के प्रमुख Om Prakash Rajbhar आए दिन ऐसा कुछ न कुछ बोलते रहते हैं जिसके चलते खबर बन जाती है। राजभर जिसके साथ रहते हैं कभी उस पर निशाना साधते हैं, कभी विपक्षियों की तारीफ कर देते हैं। राजभर के ये बयान न सिर्फ सुर्खियां बनते हैं बल्कि कई नई संभावनाओं को जन्म दे देते हैं। ओपी राजभर ने फिर ऐसा ही किया है। राजभर ने अखिलेश के साथ चुनाव लड़ा, लेकिन आप तारीफ बीजेपी की कर रहे हैं। ओपी राजभर ने सत्ताधारी पार्टी बीजेपी की तारीफ करते हुए कहा है कि अखिलेश यादव एसी कमरे में बैठकर राजनीति करने के आदी हो गए हैं। राजभर ने कहा कि 37 साल बाद यूपी में बीजेपी की वापसी इसलिए हुई है क्योंकि पार्टी लगातार मेहनत करती है। उन्होंने ये कहा कि दूसरी पार्टियों के नेता चुनाव के बाद लगभग सो जाते हैं। ओपी राजभर ने एक टीवी चैनल से बातचीत करते हुए कहा, चाहे बीजेपी हो, चाहे मोदी जी हो या योगी जी हो, ये पूरी पार्टी 24 घंटे चुनावी मोड में रहती है। सदन चल रहा है, योगी जी सदन छोड़कर उत्तराखंड में प्रचार करने चले गए। ये लोग 24 घंटा चुनावी मोड में रहते हैं। वे 24 के चुनाव की तैयारी में हैं। जो मेहनत करेगा उसकी प्रशंसा हर कोई करेगा। राजभर ने कांग्रेस, सपा, बसपा जैसी पार्टियों की बदहाली के लिए निष्क्रियता को जिम्मेदार ठहराया है। राजभर ने कहा कि एक समय था जब कांग्रेस के नाम पर लोग वोट करते थे, टिकट मिल जाता था तो समझ लिया जाता था कि जीत गया। आज कांग्रेस का क्या हाल है। एक दौर था कि यूपी में 19 साल तक बसपा और सपा का शासन था, लेकिन आज 37 साल बाद सरकार की वापसी क्यों हुई? इसके पीछे एक ही वजह है कि बीजेपी 24 घंटे चुनावी मोड में रहती है और पार्टियां चुनाव के बाद झोला झापड़ उठाकर घर में सो जाती हैं। सोने से नहीं होगा, घर में निकलना पड़ेगा, जनता के बीच जाना पड़ेगा। बता दें कि पिछले कई दिनों में ओपी राजभर कई बार सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव पर निशाना साध चुके हैं। राजभर ने कहा था कि अखिलेश यादव को एसी की आदत हो गई, वह एसी कमरे में बैठकर राजनीति कर रहे हैं। सुभासपा प्रमुख ने गठबंधन साथी को क्षेत्र में निकलकर कार्यकर्ताओं के साथ काम करने की नसीहत दी थी। पहले सपा पर हमला और अब बीजेपी की तारीफ से अटकलें लगाई जा रही हैं कि ओपी राजभर एक बार फिर से पाला बदलने के लिए माहौल तैयार कर रहे हैं। इस खबर में फिलहाल इतना ही। अपडेट्स के लिए बने रहिए वनइंडिया हिंदी के साथ।